हाय व्यूअर्स, आशा है आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं रिव्यू करने वाली हूँ Johnson's baby cream का दो वर्जन जो है उसका। तो एक है बेबी क्रीम, ये काफ़ी थिक है, और एक है मिल्क एंड राइस, ये काफ़ी लाइट है। दोनों ही 100 ग्राम के हैं। मैं रेगुलर यूज़ करती हूँ इसीलिए मैं 100 ग्राम का ही मंगाती हूँ। तो ये कैसा है, कितना इफ़ेक्टिव है, ये आ, जानेंगे। तो इसका जो प्राइस है वो इसका 155 है राइस और मिल्क का, इसका है 135। तो हमेशा ये कुछ ना कुछ ऑफ़र में रहते हैं, तो 110 या 120 के अराउंड, और ये 130-35 के अराउंड मिल जाते हैं। मेरा तो सबसे पहले बता दूं कि मेरा स्किन टाइप जो है वो है combination type, mean T zone oily रहता है फोरहेड का सामने वाला, लेकिन थोड़ा एज हो रहा है तो फोरहेड के सामने वाला ऑयलीनेस ख़त्म हो गया, लेकिन नाक पे और ठुड्डी पे वैसे ही ऑयल आ जाता है। तो हमेशा ही मुझे स्ट्रगल रहा है कि कौन सा क्रीम लगाया जाए। मैंने हर एक चीज़ ट्राई किया है, कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, लेकिन मैंने बहुत स्ट्रगल के बाद अपना कुछ सूटेबल क्रीम मिला है मुझे, इसीलिए मैं शेयर कर रही हूँ। और मैं हूँ नैना, इस चैनल पे हम लोग रिव्यू करते हैं जो भी प्रोडक्ट मैं ख़रीदती हूँ, और अगर वो अच्छा होता है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ और अनबॉक्सिंग वीडियोस करती हूँ। तो मेरे कॉम्बिनेशन स्किन की वजह से हमेशा ही वो ऑयली दिखता है, तो कोई भी क्रीम लेकिन ऑयली है इसका मतलब ये नहीं है कि उसको मॉइस्चराइजेशन की ज़रूरत नहीं है। इवन उसको तो अच्छे मॉइस्चराइजेशन की ज़रूरत होती है। लैक्मे का पीच मिल्क मैं पहले यूज़ करती थी जब स्टूडेंट लाइफ में थे, तब तो पापा जो ला देते थे वही, तो घर पे लैक्मे आता था उसको लगाती थी, लेकिन उसमें भी मुझे ऊपर से पाउडर लगा लेना पड़ता था। उसके बाद पॉन्ड्स ट्राई किया, पॉन्ड्स का लाइट वर्जन ट्राई किया, फिर लैक निविया, निविया भी, निविया तो काफ़ी हैवी हो जाता है। ये लिप्स के लिए अच्छे हैं, कॉम्बिनेशन और ऑयली स्किन वालों के लिप्स के लिए निविया अच्छे हैं, पॉन्ड्स अच्छे हैं, लेकिन फेस के लिए तो बिल्कुल भी नहीं, बहुत ऑयली और डल बना देते हैं। और वीटिश स्किन है जैसा कि मेरा स्किन कलर है, ये अच्छे से मॉइस्चराइज रहे, ऑयल फ्री रहे तो हेल्दी दिखते हैं, लेकिन अगर ऑयल आ जाए तो डल दिखता है ऐसा कलर। तो स्ट्रगल तो था ही कंटिन्यूस। फिर हिमालय की मैं फ़ैन हो गई, हेयर प्रोडक्ट उसके काफ़ी अच्छे थे, तो उसका मैंने क्रीम काफ़ी सारा मॉइस्चराइजर मॉइस्चराइज़र जो लाइट वाला है वो यूज़ किया, लेकिन वो भी सेटिस्फैक्शन नहीं मिला। फिर ओले का बहुत सारा प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया, लेकिन ओले में तो मुझे लगा बंच ऑफ केमिकल्स है, लेकिन वो भी ऑयल फ्री लुक नहीं देता है। तो उसके बाद ये जब मैंने शुरू किया, पहले ये शुरू किया था मैंने। इसका पहले मैं लगभग डेढ़ साल पहले एक चैनल बनाई थी, उसमें मैंने इसका रिव्यू किया था। यही मेरी फ़र्स्ट वीडियो थी। लेकिन फिर मैंने मूड चेंज कर दिया तो फिर मैंने उस चैनल को डिलीट कर दिया। तो फिर मैंने अनबॉक्सिंग चैनल, मुझे हमेशा से ही वीडियोस बनाने का मन करता था ये प्रोडक्ट्स रिलेटेड, तो मैंने फिर से भी शुरू कर दिया और अब शायद नहीं बंद करूँगी, देखते हैं। तो ये पहले मैंने यूज़ किया और ये काफ़ी हल्का है और ये मैंने समर के टाइम पे ही यूज़ करना शुरू किया था। तो मैं इसको दिखाती हूँ और ये तो अभी ख़त्म हो गया है, इसीलिए मैंने नया मंगवाया, तो नया से ही शुरू करते हैं। तो इस तरह के ट्यूब में आता है तो बैग में रखना भी हैंडी होता है। बैग में रखने के लिए छोटा वाला भी ले सकते हैं, फिफ्टी ग्राम का। इससे थोड़ा सा ज़्यादा लेने से ही पूरे फेस पे कवर हो जाता है। तो ये मैं दिखाती हूँ आपको, ये पूरा अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा। अगर ऐसे लगा के छोड़ भी दें, अगर मसाज ना भी करें तो थोड़े देर में ही ये स्किन में अब्जॉर्ब हो जाएगा। मुझे अपने पेरेंट्स से हेरिडिटी में ही अच्छा स्किन मिला है। मैंने फेस का स्किन तो ऑयली है, लेकिन बाकी सब में अभी विंटर है, लेकिन मुझे एज सच कुछ ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है। तीन चार दिन में एक बार अच्छे से मॉइस्चराइजेशन कर लेने से बॉडी लोशन उतना प्रॉब्लम नहीं आता है। तो ये अगर मैं छोड़ दूँ तो एक दो मिनट लगेगा, लेकिन वीडियो है इसीलिए मैं आपको मसाज करके इसको अब्जॉर्ब करके दिखा रही हूँ। एकदम भी ऑयल नहीं रहता है इसमें, समर के लिए परफेक्ट लुक देता है और कोई भी ऑयलीनेस नहीं आता। ऊपर से मैं अब मैं पाउडर भी लगाना छोड़ चुकी हूँ फेस पे, क्योंकि पहले कोई भी क्रीम लगाती थी तो मुझे फेस पाउडर लगाना पड़ता था उसको थोड़ा सा मैट फिनिश देने के लिए। ये देखिए, तो इसमें कोई क्रीम नहीं है और इसमें क्रीम है, तो ये हेल्दी है लेकिन ऑयली नहीं लग रहा। तो इसको तो मैंने 2016 में लास्ट की तरफ यूज़ करना शुरू किया था, उसके बाद मैंने किसी और क्रीम में स्विच नहीं किया। ये इतना बढ़िया काम करता है मेरे लिए। लेकिन हाँ, विंटर में ये थोड़ा लाइट हो जाता है, तो फिर मैंने इसका ये वर्जन मंगाना शुरू किया। इसको भी मैं साल भर से यूज़ कर रही हूँ। इवन मेरे हस्बैंड भी इसमें स्विच कर चुके हैं। तो ये काफ़ी थिक है और अच्छे से मॉइस्चराइजेशन दे देता है विंटर में। और ये भी अच्छी बात है कि उतना ऑयली नहीं है, उतना क्या ऑयली है ही नहीं, विंटर है इसीलिए थोड़ा थिक क्रीम है और इसको मसाज करने से ये पूरा अब्जॉर्ब हो जाता है और ये अच्छा कवरेज देता है। थोड़े से क्रीम में आपका पूरा फेस कवर हो जाता है।
तो ये तो मेरे बेस्ट फ्रेंड बन चुके हैं। अगर आपकी भी मेरे जैसे कॉम्बिनेशन स्किन है और ऑयली स्किन है तो आप एक बार इसे ट्राई ज़रूर कर सकते हैं और मुझे लगता है कि आप भी मेरी तरह ही सेटिस्फाई होंगे, क्योंकि मेरी स्किन बहुत पतली है और फेस का स्किन तो ऑयली भी है। लेकिन ये मिथ है कि ऑयली स्किन में कम मॉइस्चराइजेशन लगता है, लेकिन नहीं, ऑयली स्किन में भी मॉइस्चराइजेशन लगता है, बट तो ये थोड़ा सा क्रीमी फील देता है। थोड़ी देर बाद ये भी अब्जॉर्ब हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं एकदम भी ऑयलीनेस नहीं है, ये स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाता है। सी, ऑयलीनेस नहीं है। ये विंटर क्रीम था, ये वाला बेबी क्रीम पिंक जो मैं बोलती हूँ, और ये है राइस वाला। तो ये थोड़ा ड्राई रह जाता है क्योंकि ये एकदम भी हल्का क्रीम है और समर के लिए एकदम अच्छा है। तो मैं तो इसके अलावा और कोई भी क्रीम अब यूज़ नहीं करती। मीन मेरा तो खर्च स्किन केयर का बिल्कुल भी कम हो गया, ना कोई नाइट क्रीम ना कोई सीरम, और स्किन पहले से जब से मैंने यूज़ करना शुरू किया है तब से बेहतर हो गया था और वैसा ही मेंटेन रह रहा है। तो और क्या चाहिए, मीन इतने कम दाम में और क्या चाहिए। और ऐसे भी इंटरनेट और इंस्टा और फेसबुक के समय में आपको इतने सारे ओवरलोडेड प्रोडक्ट मिलेंगे कि ये अच्छा है, वो अच्छा है, वो अच्छा है, मतलब क्या लगाएं और क्या नहीं। तो इसमें ये तो मेरे SAVIOR है। होप मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और, और हाँ, और एक चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। ऐसे मैं बायोलॉजी की स्टूडेंट हूँ, तो ये सनस्क्रीन जो सारे ब्यूटिशियन भी बोलते हैं, डॉक्टर्स भी बोलते हैं, जो इंस्टा वाले डॉक्टर रहते हैं, रियल वाले नहीं, वो भी बोलते रहते हैं कि स्किन केयर में सनस्क्रीन मस्ट है। लेकिन मुझे ऐसा लगता है सनस्क्रीन में इतना लोड्स ऑफ केमिकल्स है कि यूवी रे से तो वो भी रिएक्ट करके कुछ और केमिकल में बन बदल जाएंगे, क्योंकि यूवी रे में काफ़ी एनर्जी होती है, फोटोन पार्टिकल होता है, और जितना भी हम लोग उसको लगाएं तो वो तो उसको कैप्चर करेगा और उसके बाद उसके केमिकल उससे रिएक्ट भी कर सकते हैं। किसने देखा है कि यूवी रे से रिएक्ट करने के बाद वो लोग स्टेबल रहते हैं कि नहीं रहते हैं, और वो पेनिट्रेट करके हमारे स्किन में नहीं जाएगा, वो तो हम अपने स्किन पे ही लगा रहे हैं। तो इसीलिए इस थ्योरी पे बेस करके मैं कभी यूवी मैंने सनस्क्रीन नहीं लगाती, और मुझे तो नहीं लगता कि मेरा स्किन बिना सनस्क्रीन के थोड़ा सा भी डैमेज हुआ है। अच्छे से मॉइस्चराइजेशन करने से और घर आके अच्छे से मुँह धो के फिर से मॉइस्चराइजेशन करने से मुझे नहीं लगता कोई भी बैड इफ़ेक्ट धूप का होता है। एक्चुअली धूप तो हमारे कोलेस्ट्रॉल को विटामिन डी में बदलने में मदद करता है। तो तो sunscreen is a big no no for me. मुझमें मुझे उसमें लगता है कि बहुत सारे केमिकल्स है, और ऑयली और कॉम्बिनेशन स्किन वालों को तो पता ही होगा कि सनस्क्रीन लगाने से कैसा ऑयली हो जाता है स्किन। तो होप मेरी रिव्यू अगर थोड़े से भी आपके काम आए तो अच्छा लगेगा मुझे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे ही कोई अनबॉक्सिंग वीडियो के साथ या रिव्यू वीडियो के साथ। Take care.